गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं Suman YouTube channel India old age में एक बार फिर से आपका स्वागत करती हूँ। आज हम इस वीडियो में वर्धन वंश का नरेश राज्यवर्धन के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिएगा, इससे पहले वाले वीडियो में हमने प्रभाकरवर्धन के बारे में जानकारी प्राप्त की थी और वर्धन वंश के बारे में जो जानकारी के स्रोत हैं उनके बारे में जानकारी प्राप्त की थी। तो आप हमारे YouTube channel IndiaOldDays को सब्सक्राइब करें और वीडियोज़ को लाइक और शेयर करें ताकि आपके फ्रेंड्स तक भी इतिहास विषय से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी पहुंच पहुंच सके और बेल आइकन दबाएं ताकि आपको नए नोटिफिकेशन मिले और आप एग्जाम की अच्छे से तैयारी कर सकें। ठीक है, तो चलिए पढ़ते हैं राज्यवर्धन। राज्यवर्धन प्रभाकरवर्धन का पुत्र था। जब प्रभाकरवर्धन की मृत्यु हो गई तो राज्यवर्धन ने अपने पिता की मृत्यु से आहत होकर राज्य छोड़कर संन्यास ग्रहण कर लिया। उसने अपने भाई हर्ष से सिंहासन ग्रहण करने का आग्रह किया। हर्ष ने भी सिंहासन ग्रहण करने से मना कर दिया। जब राज्यवर्धन के संन्यास ग्रहण करने की तैयारी चल रही थी तभी संवादक नामक अनुचर ने सूचित किया कि जिस दिन राजा की मृत्यु हुई उसी दिन मालवा के दुष्ट शासक ने महाराज ग्रहवर्मा की हत्या कर दी। राज्यश्री को कन्नौज के कारागार में डाल दिया गया। इसके साथ ही यह भी पता चला है कि वह दुष्ट यहाँ की सेना को नेता विहीन जानकर देश पर भी आक्रमण करने की सोच रहा है। यहाँ जिस ग्रहवर्मा का जिक्र हुआ है वह ग्रहवर्मा मौखरि वंश का शासक था, जिसका विवाह प्रभाकरवर्धन की पुत्री राज्यश्री के साथ हुआ था। जब यह समाचार राज्यवर्धन ने सुना तो संन्यास की जगह उसने अस्त्र धारण कर लिए। उसने सिंहासन ग्रहण किया और हर्ष को संबोधित किया कि आज मैं मालवा राजवंश का विनाश करने जाता हूँ। इस उद्दंड शत्रु का दमन करना ही मेरे शोक को दूर करने का उपाय तथा मेरी तपस्या है। क्या मालवराज के हाथों मौखरियों का निरादर होगा? यह तो वैसा ही है जैसा अंधकार सूर्य का तिरस्कार करे अथवा हरिण सिंह का बाल खींचे। राज्यवर्धन ने शीघ्र ही दस हजार अश्वारोहियों की एक सेना तैयार की तथा अपने ममेरे भाई भंडि को साथ लेकर मालवराज को दंड देने के लिए चल पड़ा। हर्ष भी उसके साथ जाने के लिए तैयार हुआ, लेकिन राज्यवर्धन ने राज्य की सुरक्षा के लिए उसे राजधानी में ही रहने को कहा। यह मालवा का दुष्ट शासक देवगुप्त था। देवगुप्त ने कन्नौज पर आक्रमण कर राज्यवर्धन के बहनोई ग्रहवर्मा की हत्या कर दी थी। देवगुप्त मालवा के राजा महासेनगुप्त का चचेरा भाई था। राज्यवर्धन ने देवगुप्त पर आक्रमण कर उसे पराजित कर दिया था। इस बात का पता मधुबन तथा बंसखेड़ा के लेखों से चलता है। राज्यवर्धन ने देवगुप्त को मार डाला था।
देवगुप्त के मित्र गौड़ नरेश शशांक ने धोखा देकर राज्यवर्धन को मार डाला था। इस बात का विवरण बंसखेड़ा अभिलेख में इस प्रकार किया गया है, दुष्ट घोड़े के समान देवगुप्त तथा अन्य राजाओं को जो चाबुक के प्रहार से अपना मुंह फेर देने के लिए बाध्य किए गए थे, एक साथ जीतकर अपने शत्रुओं को जड़ से उखाड़कर संसार पर विजय प्राप्त कर प्रजा को संतुष्ट कर राज्यवर्धन ने शत्रु के भवन में सत्य के अनुरोध से अपने प्राण त्याग दिए। चीनी यात्री हुएनसांग ने भी इस विवरण का समर्थन करते हुए लिखा है कि परवर्ती शासक कौन? राज्यवर्धन राजा बनने के तत्काल बाद पूर्वी भारत में स्थित कर्णसुवर्ण बंगाल के बौद्ध द्रोही दुष्ट शशांक द्वारा धोखा देकर मार डाला गया। हर्षचरित के अनुसार कुन्तल नामक अश्वारोही ने हर्ष को थानेश्वर की राज्यसभा में आकर कहा कि राज्यवर्धन ने मालव सेना को खेल ही खेल में जीत लिया था, किंतु गौड़ नरेश के दिखावटी शिष्टाचार का विश्वास करके वह अकेला शस्त्रहीन दशा में अपने ही भवन में मार डाला गया। हर्षचरित के टीकाकार ने शंकर ने बताया है कि शशांक ने राज्यवर्धन के साथ अपनी पुत्री के विवाह का प्रस्ताव रखा। वह उसके प्रलोभन में आ गया तथा वार्ता के लिए अपनी सुरक्षा का ख्याल किए बिना शशांक के महल में जा पहुंचा, जहां पर भोजन के अवसर पर गौड़ नरेश ने उसकी हत्या कर दी। राज्यवर्धन की मृत्यु के बाद छह सौ छह ईस्वी में हर्षवर्धन सोलह वर्ष की आयु में थानेश्वर की गद्दी पर बैठा। ठीक है, तो देखिएगा इस वीडियो में हमने राज्यवर्धन के बारे में जानकारी प्राप्त की। आगे के वीडियो में आपको हर्षवर्धन के बारे में पढ़ाएंगे, तो बने रहें YouTube channel IndiaOldDays पे।